हेलो स्टूडेंट्स, तो आज हम करते हैं आपका complex number and quadratic equation का एक्सरसाइज 5.2। और जैसा कि मैं आपको इसका टोटल एक्सप्लेनेशन आपको दे चुका हूँ समरी ऑफ द चैप्टर में, जो आपको एक्सरसाइज 1 पॉइंट इसका 5.1 के साथ मिलेगा, बट फिर भी आपका थोड़ा सा मैं रिवाइज कर देता हूँ ताकि आपकी समझ में आ जाए, एक्सरसाइज में कोई दिक्कत ना हो। और टोटल डिटेल देखना चाहते हैं तो आपको 5.1 के साथ में दिया हुआ है। तो यहाँ पर हम पोलर फॉर्म को डिस्कस करेंगे स्टूडेंट, ध्यान रहे ये एंगल थीटा है और ये कोई complex number Z A plus iota B, तो ये इमेजनरी एक्सिस होगी और ये, ये रियल एक्सिस होगी और ये इमेजनरी एक्सिस होगी और ये अर्गन प्लेन या फिर गॉसियन प्लेन कहलाता है। स्टूडेंट यहाँ पर ये वैल्यू कितनी होगी देखिए, ए ये कोऑर्डिनेट है आपका ए कोमा बी, और ये वैल्यू कितनी होगी बी। तो फिर ये वैल्यू मुझे और बता दिए R equal to nothing but Z, Z का मोड, और ये होगी आर की वैल्यू आपकी A square plus B square का रूट। तो ये जो आर है इसे कहते हैं हम लोग मॉड्यूलस ऑफ जेड, और जो थीटा है इसको बोलते हैं हम लोग आर्ग्यूमेंट ऑफ जेड, ध्यान रखेंगे। तो ए की जो जेड की जो कार्टेशियन फॉर्म है ये A plus B iota, that is called Cartesian form, और जो इसकी पोलर फॉर्म होती है, पोलर फॉर्म, तो पोलर फॉर्म के लिए हम लिखते हैं इसको R cos theta plus I sine theta, Z की वैल्यू, क्योंकि आप यहाँ से देख सकते हैं जो कोस थीटा की वैल्यू होगी क्या होगी आपके यहाँ पर बी अपॉन आर, तो यहाँ से आप बी की वैल्यू निकाल लेंगे। तो कोस थीटा की वैल्यू क्या थी अभी आपकी बी अपॉन आर, तो यहाँ से बी की वैल्यू आर कोस थीटा आ गई, और जो साइन थीटा की वैल्यू थी क्या थी आपकी है बी अपॉन आर, तो साइन की वैल्यू है भाई। तो कोस थीटा की वैल्यू बताओ कितनी होगी फिर, ये ए बाई आर है तो क्या हो जाएगा ए की वैल्यू आर कोस थीटा, और ऊपर वाला क्या था आर साइन थीटा। अब ये ए और बी की वैल्यू यदि मैं यहाँ रख दूँ, कहाँ पर, यहाँ पर रख देता हूँ, ध्यान से देखो, यदि यहाँ पर ए और बी की वैल्यू रख दूँ तो ए की वैल्यू क्या थी आर कोस थीटा, ए की वैल्यू क्या है देखो R cos theta, R cos theta, और बी की वैल्यू क्या है आर साइन थीटा। तो ये क्या हो जाएगा, यहाँ पर आपका आर कॉमन ले लेंगे तो R cos theta plus I sine theta, R आपका ब्रैकेट के बाहर है, this is called polar form. और ध्यान रहे यहाँ पर जो आर है ये है आपका modulus of Z, that is nothing but जेड मोड, और जो थीटा है ये आपका आर्ग्यूमेंट ऑफ जेड कहलाता है। और एक बात आपको और ध्यान रखनी है कि यदि आपकी थीटा की वैल्यू फर्स्ट और सेकंड क्वाड्रेंट में आ रही है तो आप इधर से लेंगे इसको प्लस की तरफ से, और यदि आपकी थर्ड और फोर्थ क्वाड्रेंट में आपकी जेड थीटा की वैल्यू आ रही है तो ध्यान रहे उसको हम लोग माइनस की तरफ से लेंगे। कैसे लेंगे वो मैं अभी आपको क्वेश्चन में डिस्कस करूंगा। और यहाँ पर मैं एक्सरसाइज का क्वेश्चन नंबर वन लेता हूँ और इंस्ट्रक्शन आपको दी हुई है यहाँ पर, find the modulus and argument of each of the complex number in exercise one two two. यानी पहले दो क्वेश्चन में आपको आर्ग्यूमेंट और मॉडुलस ही निकालना है। तो पहले में आपको दिया हुआ है z equal to minus one minus iota root three. आइए पहले तो मैं आपको बता दूं, जैसे यहाँ पर ए कोमा बी कोऑर्डिनेट थे, ये पी पॉइंट मान लेता हूँ, तो ऐसे यहाँ पर जो पी पॉइंट है यहाँ इसके कोऑर्डिनेट क्या होंगे, यदि हम इसको कंपेयर करें किसके साथ, z equal to a plus iota b के साथ, तो क्या मिलेगा, वी हैव कंपेयरिंग विद, तो वी हैव यहाँ पर क्या मिलेगा आपका, ए की value minus one and B की वैल्यू माइनस रूट थ्री। अब ए और बी दोनों वैल्यू नेगेटिव है, क्वाड्रेंट कौन सा हो गया स्टूडेंट, ये आपका थर्ड क्वाड्रेंट हो गया, यहाँ कहीं आपको नंबर मिला। और मैंने आपको जैसा कि बताया, देखिए पहले तो मैं इसका जेड निकाल सकता हूँ जो मॉडुलस है, यानी कि मॉडुलस ऑफ जेड जो होगा वो आप बहुत आसानी से निकल जाएगा, वो a square plus b square का रूट होता है। और ये वैल्यू कितनी होगी, यानी यहाँ पर ए भी आपका नेगेटिव है और बी भी आपका यहाँ पर कहीं नेगेटिव होगा, और ये वैल्यू होगी आपकी माइनस वन का स्क्वायर प्लस बी की वैल्यू माइनस रूट थ्री का square, that is nothing but one plus three का रूट इक्वल टू फोर का रूट इक्वल टू टू। और जो थीटा है वो कहाँ आएगा आपका, देखो zero pi by two, three pi by two, pi, three pi by two और ये टू पाई। ध्यान दें तो वो ये वाला है, बट मैंने आपको बताया यदि थर्ड एंड फोर्थ क्वाड्रेंट में आ जाएं तो उस केस में क्या करते हैं हम, रिवर्स नेगेटिव एंगल लेंगे, यानी हम इधर से नहीं मेजर करेंगे। तो फिर मेजर कहाँ से करेंगे हम लोग, हम इधर से नेगेटिव साइड से मेजर करेंगे। तो यहाँ पर क्या होगा, तो चलिए कैलकुलेट करते हैं। तो जो जेड की वैल्यू थी वो क्या थी आपकी, आर कोस थीटा, यहाँ पर आर की वैल्यू हो गई टू आर कोस थीटा, और प्लस कितना था आई साइन थीटा, किसके फॉर्म में रखी हमने, ये पोलर फॉर्म में रखी, तो that equal to r cos theta plus I iota into r sine theta. और जब हमने कंपेयर किया किसके साथ, यहाँ पर इक्वेशन वन के साथ में, तो फ्रॉम वन एंड टू आप लिख सकते हैं R cos theta equal to A और R sine theta equal to B, यानी कि cos theta equal to A by R और sine theta equal to B by R. चलिए वैल्यू निकालते हैं और यहाँ आपको मिल जाएगा, ध्यान दें कोस थीटा की वैल्यू, कोस थीटा की वैल्यू होगी ए की वैल्यू कितनी है माइनस वन और आर की वैल्यू टू और साइन थीटा की वैल्यू कितनी है ये होगी माइनस रूट थ्री और आर की वैल्यू कितनी है यहाँ पर, आर की वैल्यू है टू। तो ये दोनों वैल्यू हमें मिली, तो इससे हम थीटा निकालते हैं। जरा देखो तो कोस थीटा की वैल्यू, पहली बात तो साइन और कोस दोनों नेगेटिव यानी थर्ड क्वाड्रेंट, तो कोस थीटा की वैल्यू क्या निकालेंगे, कोस थीटा इक्वल टू आएगा आपका माइनस का कोस कितना पाई बाई थ्री हो जाएगा ये, और दैट्स इक्वल टू कितना होगा कोस थीटा इक्वल टू, तो जो मैं अभी निकाल रहा हूँ इसे मैं फाई मान लूँ यहाँ पर, ऐसे मानो, और जो थीटा निकलेगा वो इधर से निकलेगा, तो ये होगा कोस ऑफ कितना लिखेंगे थीटा की वैल्यू, तो ये आपकी होनी चाहिए pi plus pi by three, pi plus pi by three. तो थीटा की value pi plus pi by three ना लिख करके क्या लिखेंगे, two pi minus pi plus pi by three. ध्यान दो थीटा की value pi plus pi by three तो ये था, हमें इधर से निकालना है, तो नेगेटिव में कितना होगा, टोटल कितना होता है टू पाई, तो टू पाई माइनस ये वैल्यू इक्वल टू ये वैल्यू नेगेटिव की, तो कितनी वैल्यू हो जाएगी ये टू पाई माइनस और ये हो जाएगा थ्री वन जा थ्री प्लस वन माइनस होगा ये, तो ये होगा आपका नहीं पल प्लस है, pi plus pi by three है, तो थ्री वन जा थ्री और one four pi by three, और ये जो फोर पाई बाई थ्री ऐसे यहाँ पर ले आओ, थ्री टू जा सिक्स माइनस फोर, तो पहले तो मैं आपको बता दूं कि ये जो वैल्यू आएगी आपकी ये नेगेटिव की तरफ से आप ऑब्जर्व करें तो नेगेटिव वैल्यू होगी, और ये आ गई आपकी माइनस के six, six pi minus four pi यानी टू पाई बाई थ्री। इसी तरह आप यहाँ पे देख सकते हैं जो साइन थीटा की वैल्यू है ये माइनस के साइन है रूट थ्री बाई टू कितना होगा, पाई बाई थ्री की वैल्यू होगी, और थीटा ये किस क्वाड्रेंट में लाई कर रहा है आपको मालूम है, ये थर्ड क्वाड्रेंट में लाई करता है, इसका मतलब थीटा की वैल्यू कितनी होगी, रिवर्स साइड से लेंगे नेगेटिव लेंगे, और ये टू पाई माइनस और इसके साथ जो इधर से वैल्यू आनी चाहिए थी वो कितनी आनी चाहिए थी, pi plus pi by three, third quadrant है, और ये वैल्यू हो जाएगी minus of two pi minus three one जा three one four pi by three, और ये थ्री टू जा six minus four, two pi by three. Therefore modulus of Z Modulus of z equal to two and argument of z equal to minus two pi by three. और इसी तरह आप क्वेश्चन नंबर टू देखेंगे, यहाँ पर आपको दिया हुआ है, यहाँ भी आपको मॉडुलस और आर्ग्यूमेंट निकालना है। ये minus root three plus iota, minus root three Z की वैल्यू है minus root three plus iota. तो कंपेयर करेंगे, comparing with z equal to a plus iota b, we have a equal to minus root three and b equal to one. अब आप यहाँ पर देख सकते हैं ए की वैल्यू यानी रियल वैल्यू जो है ये आपकी नेगेटिव है और जो बी की वैल्यू पॉजिटिव, यानी कौन सा क्वाड्रेंट है आपका, second quadrant, that is theta lies in second quadrant. और यहाँ पर आप पहले निकालेंगे क्या, सबसे पहले आर्ग्यूमेंट, तो ये तो आपका यहाँ चला जाएगा theta zero pi by two pi three pi by two और यहाँ पर टू पाई। और जो मॉडुलस निकालेंगे, modulus of z that is nothing but r, ये वैल्यू कितनी आई थी यहाँ पे याद रखें, a square plus b square formula था इसका, तो ये रूट थ्री माइनस का स्क्वायर प्लस वन का square that equal to four का रूट टू हो गया। और जो आर्ग्यूमेंट निकालने के लिए हम क्या करेंगे, comparing with z equal to h लिख सकते हैं in polar form, polar form आपको मालूम है, जेड को लिख सकते हैं r cos theta plus iota sine theta, iota into r sine theta. और अभी इक्वेशन नंबर टू और वन को जब आप कंपेयर करेंगे तो from equation number one and two, यहाँ पे मैं दो पार्ट कर देता हूँ। आर कोस थीटा की वैल्यू कितनी आएगी, आर कोस थीटा की वैल्यू कितनी है, रूट थ्री माइनस का, तो इससे कंपेयर कर देता हूँ मैं वन, इसको ले लेता हूँ तो फार्मूले की फॉर्म में रह जाएगा, या डायरेक्ट कर दूँ, डायरेक्ट कर दूँ तो यहाँ पर वैल्यू रख देंगे, एक वैल्यू डायरेक्ट मिल जाएगी। R cos theta, r cos theta की वैल्यू आपकी आ गई माइनस रूट थ्री और आर की वैल्यू कितनी थी टू, तो cos theta equal to minus root three by two, क्योंकि आर की वैल्यू टू है, तो ये वैल्यू कैसी हुई नेगेटिव। और इधर देखेंगे तो आर साइन थीटा की वैल्यू, आर साइन थीटा की वैल्यू इमेजनरी पार्ट दो नंबर जो complex number है तभी इक्वल हो सकते हैं जब रियल और इमेजिनरी पार्ट अलग अलग इक्वल हो तो ये कितना हो जाएगा आपका आर साइन थीटा आई के साथ में, यहाँ पर आई के साथ क्या है वन, तो साइन थीटा की वैल्यू कितनी हो जाएगी वन अपॉन आर, आर की वैल्यू कितनी थी आपकी two, that's equal to one by two. तो यहाँ पर साइन पॉजिटिव और cos negative, obviously second quadrant है, बिल्कुल ऐसे ही होगा। तो कोस की वैल्यू क्या लिखूंगा मैं, तो थीटा की वैल्यू क्या होगी यहाँ पे, ये कोस थीटा इक्वल टू होगा कोस माइनस का होगा पहली बात तो, और ये कोस पाई बाई सिक्स हो जाएगा, रूट थ्री बाई टू है। और इधर देखें तो साइन थीटा इक्वल टू यहाँ पर साइन पाई बाई सिक्स है और क्वाड्रेंट सेकंड है, तो क्या करेंगे थीटा इक्वल टू ये pi plus pi by pi minus pi minus pi by six हो जाएगा, that is nothing but three one जा थ्री माइनस सिक्स वन जा six minus one five pi by six, और इधर भी आपका कितना हो जाएगा theta equal to pi minus pi by six, ये सेकंड क्वाड्रेंट है और हम पाई के साथ कंपेयर करते हैं तो सिक्स वन जा six minus one five pi by six. तो फाइनल आपका कंक्लूजन हो जाता है यहाँ पर कि modulus of z equal to two and argument of z equal to five pi by six. तो स्टूडेंट ये था आपका क्वेश्चन नंबर टू। और अब क्वेश्चन थ्री के साथ जो इंस्ट्रक्शन है ये आपको दी गई है, convert each of the following complex number in polar form, और ये क्वेश्चन नंबर थ्री टू एट तक दिया हुआ है। तो आइए हम क्वेश्चन नंबर थ्री को देख लेते हैं। और जैसा कि यहाँ पर दिया है complex number को जब हम पोलर फॉर्म में लिखते हैं तो स्टूडेंट जो पोलर फॉर्म है आप देख सकते हैं, मैंने वो पोर्शन आपका बोर्ड का मिटाया नहीं है, वो यहाँ पर z equal to r cos theta plus i sine theta की फॉर्म में लिखना है। उससे पहले आपको आर और थीटा का मालूम होना चाहिए। तो पहला ही क्वेश्चन देखते हैं आपका क्वेश्चन नंबर थ्री। यहाँ पर दिया गया है जो z equal to one minus iota. तो हम कंपेयर करेंगे किसके साथ में, comparing with z equal to a plus iota b, we have a equal to one and b equal to minus one, और इसलिए यहाँ पर आपका जो मॉडुलस हो जाएगा जेड आर की वैल्यू वो हो जाएगा आपका a square plus b square का रूट, दैट इज वन का स्क्वायर प्लस माइनस वन का स्क्वायर का रूट, ये टू हो जाएगा, टू का रूट। और अभी जो साइन थीटा है, जैसा कि मैं आपको बता चुका हूँ यहाँ पे, जो हम पहले भी बताया था आपको साइन थीटा की वैल्यू और कोस थीटा की वैल्यू, here sine theta की वैल्यू ये आप लिखते हैं यहाँ पे polar form, in polar form, in polar form क्या लिखेंगे, जेड की वैल्यू होती है r cos theta plus i sine theta, that equal to r cos theta plus I r into iota sine theta.
Equation number one and two को जब आप कंपेयर करेंगे तो आर की वैल्यू रख देता हूँ मैं यहाँ पर पहले, तो equal to root two cos theta plus iota into root two sine theta, इसको इक्वेशन नंबर टू लिख देते हैं और फिर इसको वन एंड टू को कंपेयर कर देते हैं, equation one and equation two को, क्योंकि ये उसकी पोलर फॉर्म होगी और यदि ये इसकी पोलर फॉर्म है तो थीटा मुझे निकालना है, तो यहाँ पर थीटा देख लेते हैं। Comparing one and two, comparing one and two, यहाँ पर जो रूट टू कोस थीटा है ये आपका इक्वल टू वन है, तो कोस थीटा की वैल्यू कितनी होगी, वन बाई रूट टू, और जो साइन थीटा है रूट टू साइन थीटा, ये वैल्यू आपकी माइनस वन है, यानी कि साइन थीटा की value minus one by root two हुई। इससे पहले मैं आपको बता दूं कि real part positive imaginary negative, यानी कि आपका कौन सा बना, ये ए पॉजिटिव बी नेगेटिव, यानी कि फोर्थ क्वाड्रेंट की बात कर रहे हैं हम लोग यहाँ पर। और here theta lies in fourth quadrant. तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पर फोर्थ क्वाड्रेंट के लिए कंडीशन क्या होगी, यहाँ पर जो आपका कोस थीटा की वैल्यू आई है फोर्थ क्वाड्रेंट के लिए ये वन बाई रूट टू है, और ये कोस थीटा इक्वल टू मैं लिखूंगा कोस पाई बाई फोर, और ये जो वैल्यू पाई बाई फोर है इसे मैं लिख सकता हूँ, देखिए यहाँ पर two pi, two pi minus, देखिए जब यहाँ से आप ऐसे लाएंगे पाई बाई फोर यहाँ तक है, तो यहाँ तक जब आप लेकर के आएंगे तो एक अच्छा तरीका है यहाँ पर कोस ऑफ माइनस थीटा, ये भी आपका कोस थीटा के बराबर होता है, तो cos theta equal to minus pi by four, तो theta equal to minus pi by four हो जाएगा। और जो साइन थीटा चेक करेंगे तो साइन थीटा की वैल्यू कितनी है, वन बाई रूट टू, वो माइनस का है, तो साइन थीटा की वैल्यू यहाँ पर आप देखेंगे माइनस के sine pi by four, that's equal to sine of minus pi by four, तो नेगेटिव की तरफ से यदि हम लेंगे तो ये एंगल होगा theta equal to minus pi by four. और यदि इस वैल्यू को हम रखें तो देयरफॉर कॉम्प्लेक्स फॉर्म की पोलर फॉर्म क्या हो जाएगी, सो पोलर फॉर्म आएगी आपका आंसर। देखिए जेड की value r cos theta plus i sine theta, जैसा कि आपको पता है यहाँ पर दिया था मैंने, ये आपको यहाँ पर दिया हुआ है, तो इसमें पुट कर देंगे और ये होगा root two cos minus pi by four plus iota sine minus pi by four. तो ये पोलर फॉर्म हुई। और अभी हम क्वेश्चन नंबर फोर देखेंगे इसके लिए।
और यहाँ पर दिया गया है z equal to minus one plus iota. आइए बिल्कुल इसी तरह से सोल्व करेंगे। यहाँ पर कंपेयर करेंगे किसके साथ में, यहाँ z equal to a plus iota b के साथ में, तो हमें क्या मिलेगा, ए की वैल्यू मिल जाएगी आपकी माइनस वन और बी की वैल्यू मिलेगी प्लस वन। और जैसा कि आप यहाँ देखेंगे कि ये माइनस वन और प्लस वन, ए की वैल्यू माइनस वन और बी की वैल्यू प्लस वन, तो ये वैल्यू आपकी सेकंड क्वाड्रेंट में लाई करेगी। यहाँ पर आपकी इससे पहले वाले में फोर्थ आया था, ये क्वेश्चन में आपने देखा था, जो यहाँ पे r cos theta plus i sine theta आया था, और ये आपका ओके, यहाँ भी देखिए ये रूट टू कॉमन है दोनों में। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि जो पोलर फॉर्म में हम लिखेंगे इसको जेड को, तो ये होगा r cos theta plus i sine theta, और यहाँ पर आपको मिल जाएगा जो आर की वैल्यू है, यहाँ पर आर की वैल्यू जो आएगी ये आपका मॉडुलस ऑफ जेड है, और ये nothing but a square plus b square का रूट, और ये माइनस वन का स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर का रूट, ये रूट टू हो गया। और अभी जो यहाँ पर हम देखेंगे तो आपको मिलेगा जेड की value root two into cos theta plus i sine theta. यदि हम इक्वेशन नंबर इसको टू लिख दें, इसको इक्वेशन नंबर वन लिख लें, तो from one and two, from one and two आपको मिलेगा कि root two cos theta, root two cos theta equal to minus one and root two sine theta equal to one. तो यहाँ पर कोस थीटा की वैल्यू देखो minus one by root two हो गई और साइन थीटा की value one by root two. अब आप यहाँ देखें सेकंड क्वाड्रेंट है तो पाई माइनस में चलेगा, तो पहले तो मैं कोस थीटा की वैल्यू लिखूँ कितनी है, ये, ये माइनस का कोस पाई बाई फोर है। और इधर देखेंगे तो साइन थीटा की वैल्यू कितनी होगी भाई, ये साइन पाई बाई फोर है। और इधर आप देख सकते हैं कि जो थीटा की वैल्यू ये सेकंड क्वाड्रेंट में आप चेक कर रहे हैं, एज थीटा लाई इन, ऐसे लिख देता हूँ, as theta lies in second quadrant, so यहाँ पर कोस थीटा की वैल्यू कितनी हो जाएगी, therefore cos theta equal to cos pi plus pi by माइनस सेकंड क्वाड्रेंट है four, that equal to four one जा four minus one three pi by four cos का, और ये आपका कोस थीटा था। और सिमिलरली यहाँ भी आप लिखेंगे कि sine theta equal to sine pi minus pi by four that is equal to आपको मिलेगा sine three pi by four. यहाँ से भी आपका थीटा की value three pi by four मिली, ये दोनों में मैच होनी चाहिए, और यहाँ भी आपका थ्री पाई बाई फोर मिली। देयरफॉर आर्ग्यूमेंट ऑफ जेड कितना आया, ये theta that equal to three pi by four. और मॉड्यूलस ऑफ जेड कितना था ये आपका, ये आपका रूट टू, तो रख दीजिए। देयरफॉर पोलर फॉर्म कहाँ लिखेंगे हम लोग, हमने लिख रखी है ऑलरेडी इक्वेशन टू में, तो जेड की वैल्यू कितनी आएगी, z equal to root two into cos three pi by four plus iota sine three pi by four. और ये आपका क्वेश्चन नंबर हुआ फोर। अभी हम क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव में आपको दिया हुआ है minus one minus iota, minus one minus iota. तो स्टूडेंट आप देखेंगे क्वेश्चन नंबर फाइव को, यहाँ पर क्या दिया गया आपको, आपको जो complex number दिया गया है ये क्वाड्रेंट थ्री में आ गया, क्योंकि यहाँ पर ए और बी दोनों की वैल्यू माइनस में है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। जेड की value minus one minus iota, तो जब आप कंपेयर करेंगे किसके साथ, comparing with z equal to a plus iota b, we have a equal to minus one, b equal to minus one, और यहाँ पर आर की वैल्यू मिल जाएगी जेड का mod root of minus one का स्क्वायर प्लस माइनस वन का square that's equal to root two. और फिर इसके बाद आप लेंगे पोलर फॉर्म, जब पोलर फॉर्म लेंगे तो यहाँ पर आपको मिलेगा जेड की value r cos theta plus i sine theta, जो फॉर्मूला होता है, आर की वैल्यू रूट टू आ चुकी है, that is cos theta plus i sine theta. और जब आप इसको कंपेयर करेंगे इक्वेशन नंबर टू को इक्वेशन नंबर वन के साथ, तो आप देखेंगे देखो यहाँ भी आपको इक्वेशन नंबर टू जो आपने लिया है ये आपको रूट टू मिला और यहाँ भी रूट टू, जबकि आपको ए और बी की वैल्यू देखिए आपको चेंज हो रहे हैं साइन। तो सिर्फ हम अंदाज़ा नहीं लगा सकते मॉडुलस की हेल्प से कि कौन से क्वाड्रेंट में है, तो उसके लिए आपको थीटा की ज़रूरत पड़ेगी, तो आप थीटा के लिए बढ़ते हैं आगे। तो यहाँ पे आपको मिलेगा Root two cos theta, लिखो from equation number one and two. तो यहाँ पर रूट टू कोस थीटा की वैल्यू कितनी है, माइनस वन, और इधर रूट टू साइन थीटा की वैल्यू कितनी होगी भाई, माइनस वन। तो कोस थीटा की वैल्यू यहाँ भी minus one by root two हुई और साइन थीटा की वैल्यू भी minus one by root two हुई। कोस और साइन दोनों नेगेटिव, क्वाड्रेंट कौन सा होगा आपका, थर्ड क्वाड्रेंट। थर्ड क्वाड्रेंट में आप रिवर्स डायरेक्शन में नेगेटिव की तरफ से एंगल लेंगे। पहले भाई ये बात ध्यान रखेंगे। पहले चलते हैं इधर से कितना आया, तो चलिए कोस थीटा की वैल्यू कितनी होगी, ये होगी कोस पाई बाई फोर। और इधर देखेंगे तो यहाँ भी आपका आएगा sine theta equal to minus sine pi by four, और पाई प्लस में आंसर आने वाला है क्योंकि ये थर्ड क्वाड्रेंट में चला गया। तो थीटा की वैल्यू कितनी लेंगे एक्चुअल में, माइनस के, और ये टू पाई माइनस, और ये कितना आना था, पाई प्लस में आंसर आने वाला था, जो आंसर यहाँ आने वाला था, तो पाई बाई फोर। और यहाँ भी आप लिखेंगे दैट इक्वल टू माइनस में आएगा टू पाई माइनस, और जो और प्लस की तरफ से आने वाला था वो आने वाला था आपका pi plus pi by four. चलिए सोल्व करते हैं, और ये आएगा माइनस में आएगा टू पाई माइनस, और फोर बन जा four plus one five pi by four. इधर भी आएगा नेगेटिव का two pi minus five pi by four, और ये वैल्यू आपकी आ जाती है, ध्यान से देखें तो फोर टू जा एट माइनस फाइव थ्री, माइनस का थ्री पाई बाई फोर, इधर भी आता है आपका माइनस का थ्री पाई बाई फोर। तो ये थीटा आपकी दोनों तरफ मैच कर गई है वैल्यू, इसका मतलब थीटा आपका राइट है। एंड देयरफॉर पोलर फॉर्म जो होगी आपका वो जेड इक्वल टू होगा r cos theta plus iota sine theta. चलिए वैल्यू पुट कर दीजिए, ये root two cos three pi by four iota sine three pi by four, but दोनों वैल्यू नेगेटिव होंगे, ये ध्यान रखेंगे, माइनस के थ्री पाई बाई फोर। और ये आपका पोलर फॉर्म हुआ। उम्मीद करता हूँ आपकी समझ में आया होगा, ये सबसे इंपॉर्टेंट वाला पार्ट था। और ये था आपका क्वेश्चन नंबर फाइव। और अभी हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स। स्टूडेंट ये क्वेश्चन आपका आता ही आता है, और आप ये समझ लीजिए कि फोर मार्क आपके श्योर हो रहे हैं एग्जाम के लिए, और बहुत ही बेहतरीन और आसान क्वेश्चन है, और आगे जाकर के कंपटीशन में भी इस पर क्वेश्चन बनते हैं। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स, और इसमें आपको दिया गया है z equal to minus three, z equal to minus three. तो आप देखें यहाँ पर आयोटा पार्ट तो है ही नहीं, तो इसका मतलब ये होगा यहाँ पर जीरो आयोटा। और जब आप कंपेयर करेंगे किसके साथ, Z equal to A plus iota B. तो देखिए यहाँ पर बी की वैल्यू जीरो, ए की वैल्यू माइनस थ्री, तो कहाँ आ रहा है ये? देखो यहाँ आ रहा है, ए की वैल्यू नेगेटिव, ए की वैल्यू नेगेटिव कहाँ होगी? कहीं इधर होगी माइनस ए में, और बी की वैल्यू जीरो, यानी ये नंबर आपका कहीं यहाँ आ रहा है। तो इस complex number के लिए क्या करेंगे, ए की वैल्यू होगी माइनस थ्री और बी की वैल्यू होगी जीरो। तो पहले तो मैं जेड निकाल, मॉडुलस निकालता हूँ। मॉडुलस ऑफ जेड की वैल्यू कितनी होगी यहाँ पर, ये होगी A square plus B square, यानी माइनस थ्री का स्क्वायर प्लस जीरो का स्क्वायर, ये नाइन का रूट इक्वल टू थ्री। ये ध्यान रखें कि जो मॉडुलस है कभी नेगेटिव नहीं आता। और जो पोलर फॉर्म में लिखेंगे आप लोग, तो ध्यान दें यहाँ पर जेड की वैल्यू क्या थी आपकी, R cos theta plus I sine theta, और ये वैल्यू आ गई आपकी थ्री, तो cos theta plus I sine theta, it is your equation number two, और इक्वेशन नंबर वन आपके पास ये रही। और जब आप कंपेयर करेंगे यहाँ पर from equation number one and two, आप देख सकते हैं बिल्कुल सेम डिटो स्टेप डाल रहा हूँ मैं ताकि आपको लगे कोई नया चीज़ नहीं करी। तो यहाँ पर आपको मिलेगा थ्री कोस थीटा, और इसकी वैल्यू कितनी है यहाँ पर, that equal to minus three. और इधर क्या आएगा आपका sine theta, three sine theta की वैल्यू कितनी है जीरो, तो कोस थीटा की वैल्यू कितनी हुई माइनस थ्री बाई थ्री, यानी कि cos theta equal to minus one. और जो साइन थीटा की वैल्यू कितनी होगी, ये होगी जीरो बाई थ्री, यानी sine theta equal to zero. अब आपको मालूम है ये अच्छी तरह ट्रिग्नोमेट्री से कि कोस की वैल्यू माइनस वन, तो कोस की वैल्यू वन कहाँ होती है जीरो पे, और माइनस वन कहाँ होती है पाई पे, यानी कि थीटा की वैल्यू कितनी हो गई पाई। और यहाँ भी थीटा की वैल्यू कितनी हो गई साइन जीरो और पाई दोनों पे जीरो होता है, तो ये भी आपका जीरो ना होकर क्या होगा पाई। और ये कैसे मालूम पड़ा कि पाई है, क्योंकि यहाँ से हमें मालूम पड़ रहा है ये कहाँ जा रहा है आपका X axis, negative X axis पे आ रहा है, तो ये पाई होगा। यहाँ पे आपको मालूम है जब हम बनाते हैं ये आपका गॉसियन सरफेस में, गॉसियन प्लेन में जब हम लेते हैं तो ये आपका जीरो, ये पाई बाई टू, ये पाई, और ये कितना था आपका थ्री पाई बाई टू। और यहाँ की बात कर रहा हूँ मैं, यहाँ की बात कर रहा हूँ, तो यहाँ पे क्या होगा पाई, और ये आपका थीटा है। और इसके लिए आप क्या लिखेंगे, जो पोलर फॉर्म होगी, पोलर फॉर्म जो होगी वो होगी z equal to R cos theta plus I sine theta, that's equal to R की वैल्यू थ्री, आर की value three and cos pi plus I sine theta की वैल्यू क्या है पाई। तो this is your polar form. Student ये था आपका क्वेश्चन नंबर सिक्स, और अभी हम क्वेश्चन नंबर सेवन देखते हैं। और यहाँ आपको दिया है root three plus iota, root three plus iota, question number seven. यहाँ पर क्वेश्चन नंबर सेवन और जेड की वैल्यू है रूट थ्री प्लस आयोटा। और यहाँ पर आप देखेंगे तो कंपेयर करेंगे जब हम लोग z equal to a plus iota b, तो ए की वैल्यू होगी रूट थ्री और बी की वैल्यू होगी वन। अभी हम यहाँ पे सबसे पहले मॉडुलस निकालेंगे, जेड का मोड की वैल्यू होगी ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर का रूट यानी रूट थ्री का स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर, और इसका रूट करेंगे तो थ्री प्लस वन फोर का रूट इक्वल टू टू। और फिर आप जब पोलर फॉर्म में लिखेंगे, पोलर फॉर्म में क्या होता है देखिए, जेड की value r cos theta plus i sine theta, theta argument है तो कितना होगा आपका यहाँ पर आर की वैल्यू अभी आई आपकी two cos theta plus i sine theta, आइए इक्वेशन नंबर टू मिल गया हमें, और ये क्या था आपका इक्वेशन नंबर वन था। वन एंड टू को कंपेयर करो तो फ्रॉम वन एंड टू आपको मिलेगा two cos theta equal to two cos theta equal to root three and two sine theta it is equal to one. तो इस तरह से आपको मिलेगा कोस थीटा की value root three by two और sine theta equal to one by two. दोनों वैल्यू आपकी पॉजिटिव है, इसका मतलब क्वाड्रेंट कौन सा लाई करेगा, फर्स्ट क्वाड्रेंट। तो फर्स्ट क्वाड्रेंट में आपका complex number लाई कर रहा है। आप देखिए यहाँ पे बहुत आसान वाला क्वेश्चन मिल गया आपको। कोस थीटा की वैल्यू कोस कितना पाई बाई सिक्स और ये sine theta equal to sine pi by six, तो ये theta equal to pi by six, यहाँ भी theta equal to pi by six आपका मैच कर रहा है। देयरफॉर आर्ग्यूमेंट ऑफ जेड आपको मिल जाता है कितना pi by six, and therefore ये जो थीटा की वैल्यू है इसको और आर की वैल्यू को इक्वेशन नंबर टू में रख दो तो कितना हो जाएगा फ्रॉम इक्वेशन नंबर टू, और यहाँ पर आपको मिलेगा जेड की वैल्यू, चलो यहाँ लिख देता हूँ, तो put in equation number two, तो जेड की पोलर फॉर्म मिलेगी जो कि आपकी r cos theta plus i sine theta थी, और इक्वेशन नंबर टू में हमने आर की वैल्यू रख भी दी थी, that is two into cos theta plus i sine theta, तो यहाँ पर two into cos theta, theta की value pi by six plus i sine pi by six, this is the polar form किसकी, z equal to root three plus iota. और अभी हम क्वेश्चन नंबर एट देखेंगे। क्वेश्चन नंबर एट में आपको दिया हुआ है आयोटा। तो देखिए आयोटा को हम पोलर फॉर्म में कैसे लिखेंगे, और ऐसे रिजल्ट को तो स्टूडेंट याद भी कर लेना आप लोग, क्योंकि कई बार कंपटीशन में आ जाता था आपको सीधा सीधा रिजल्ट याद है तो आप लिख सकते। आयोटा के लिए यहाँ पर आप देखेंगे ये क्वेश्चन नंबर एट, और जेड की वैल्यू दी है सिंपली आयोटा, इसे हम लिखेंगे जब पोलर फॉर्म स्टैंडर्ड फॉर्म में तो ये होगा z equal to a plus iota b की फॉर्म में, तो यहाँ पर होगा आपका जीरो प्लस आयोटा। तो कंपेयर करेंगे किसके साथ बेटे, Comparing with z equal to a plus iota b, हमें मिलेगा ए की वैल्यू ज़ीरो एंड बी की वैल्यू वन, और यहाँ से आपको मॉडुलस मिलेगा, तो ये आपका हो जाएगा आपका a square zero square plus one square का root that's equal to one. और पोलर फॉर्म जब आप लिखोगे तो उसमें आर जेड की वैल्यू कितनी होती है, R cos theta plus I sine theta. यहाँ पे थीटा क्या है, आर्ग्यूमेंट, तो ये होगा आपका आर की value one into cos theta plus I sine theta. तो वन को आप मल्टीप्लाई करें या ना करें सेम रिजल्ट रहेगा। तो इक्वेशन नंबर टू हो जाएगा ये इक्वेशन नंबर वन। और जब वन एंड टू को आप कंपेयर करेंगे तो लिखें comparing equation one and two, तो आपको रिजल्ट मिलता है वन कोस थीटा यानी cos theta equal to zero और one into I sine theta I यानी कि sine theta equal to one. अब ध्यान से देखें यहाँ पर, जब हम इसको अर्जेंट प्लेन में देखेंगे यानी कि आपका गॉसियन प्लेन में देखेंगे तो जीरो, ये पाई बाई टू, ये pi, three pi by two, यहाँ पर कहीं जो आपका नंबर आता था ये आई है, तो पॉजिटिव इमेजनरी एक्सिस, ये आपका इमेजनरी एक्सिस था, ये आपका रियल एक्सिस था, तो यहाँ कहीं नंबर आ रहा है आपका। तो यहाँ पर आप देखेंगे जो थीटा की वैल्यू है ये आपका कितना हो जाएगा पाई बाई टू, और ये रिजल्ट आपको यहाँ साफ दिख रहा है कि साइन थीटा की value sine pi by two and cos theta की value cos pi by two की वैल्यू जीरो होती है, imply theta equal to pi by two, जो कि यहाँ भी आपका वेरीफाई हो रहा है। देयरफॉर जो आर्ग्यूमेंट ऑफ मॉडल आपका complex number है वो पाई बाई टू हो गया, that's equal to theta equal to pi by two, दोनों हमारा मैच होना चाहिए। और देयरफॉर क्या करेंगे, put in equation number two, ये वैल्यू जब रख देंगे तो देयरफॉर जेड की वैल्यू आ जाएगी आर बोले तो one into cos pi by two plus iota sine pi by two, और जिसको आप लिख सकते हैं डायरेक्ट कि z equal to cos pi by two plus I sine pi by two, क्योंकि आपको ये जो आ, आ, यहाँ पे आर की वैल्यू वन आई है, इसको इसके साथ मल्टीप्लाई तो सेम रह जाएगा। और एक बात और ध्यान रखें कि कभी भी जब इस वैल्यू को आप रखेंगे, खोलेंगे, खोलेंगे आप इस वैल्यू को, तो इसकी जब वैल्यू रखेंगे तो कोस पाई बाई टू की वैल्यू कितनी होती है जीरो, और साइन पाई बाई टू की वैल्यू होती है वन, तो जीरो प्लस वन आयोटा यानी जीरो प्लस आयोटा यानी आयोटा, और ये आप यहाँ देख सकते हैं जीरो प्लस आयोटा यानी आयोटा, और ये नंबर आपका मैच करता है। तो इस तरह से इसके क्वेश्चन का जो आपका आंसर आएगा उसको आप वेरीफाई भी करते चलें एग्जाम में, और होप करते हैं कि आप ये फोर क्वेश्चन श्योर करके चलेंगे, आप इनको किसी भी तरह से छूटने नहीं देंगे। तो आप प्रैक्टिस करेंगे। ये थी आपकी Exercise 5.2।